हरे कृष्ण। तो आज हम विशेष करके चैतन्य महाप्रभु के करुणा के बारे में चर्चा करेंगे। निश्चितः श्रील प्रभुपाद के कृपा से अभी विश्व में गौरनिताई यानी कि चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु सर्वत्र प्रचार और प्रसारित हुए हैं। लेकिन विशेष करके इस ब्रह्म माध्य गौड़ीय संप्रदाय में ही भगवान की जो कृपा है, साक्षात चैतन्य महाप्रभु के रूप में कैसे प्रकट हुआ है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चार संप्रदाय जैसे कि पद्म पुराण में बताया गया है, श्री, ब्रह्म, रुद्र, सनक, ये चार संप्रदाय ही ग्रहणीय है और उसी संप्रदाय के अनुसार सांप्रदायिक जो मत है तथा उनके आचार्यों के पदांक का अनुसरण करके जो भजन क्रिया में लगते हैं, वो निश्चित रूप से भगवत चरण, भगवत धाम प्राप्त करते हैं। लेकिन इनमें समन्वय कैसे हुआ? इस चार संप्रदाय का समन्वय यानी कि मिलन श्रीमन चैतन्य महाप्रभु ही किए, जो कि मध्य पद्म पुराण में प्रमाणित है। उत्कल स्थान यानी कि जगन्नाथपुरी में चैतन्य महाप्रभु इस चार संप्रदाय को समन्वय करके एक तत्व को प्रकट किए, अचिंत्य भेदाभेद तत्व। तो अचिंत्य भेदाभेद तत्व के अनुसार चैतन्य महाप्रभु की कृपा हम सभी ब्रह्म माध्य गौड़ीय संप्रदाय के भक्तों को प्राप्त होता है। निश्चित रूप से यह जगत वासियों को प्राप्त हो रहा है, लेकिन जो इन महाप्रभु के अनुयायी हैं वो ही चार जो विशेष जो रस है, जो कि माधुर्य, वात्सल्य, दास्य और सख्य, इस रस को प्राप्त करने में पूर्ण समर्थ होते हैं चैतन्य महाप्रभु के अनुयायी लोग ही। क्योंकि महाप्रभु का जो अवतार है सिर्फ करुणा के अवतार नहीं, अद्भुत करुणा के अवतार हैं, अद्भुत बदान्यता के अवतार हैं, अद्भुत औदार्यता के अवतार हैं। तो ब्रह्ममाध्य गौड़ीय संप्रदाय में चैतन्य महाप्रभु के पूर्ण कृपा के कारण इस चार जो रस है, जो हम भगवान के नित्य सेवक हैं, नित्य दास हैं, उसी को प्राप्त कर पाते हैं। कैसे? जैसे कि महापुरुष स्वयं बोलते हैं, चारी भावों दिया नाचाओ भुवन। चार प्रकार के जो भाव चैतन्य महाप्रभु प्रदान करके इस त्रिभुवन को अत्यंत कृपामय, औदार्यमय और बदान्यमय कर रहे हैं अपने इस, इस तीन विशेष गुणों के द्वारा।
तो यह जीव का जो स्वरूप है, जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास, दासत्व स्वरूप में हम भगवान के नित्य संबंधी है, नित्य हमारा संबंध है, लेकिन अनादिकाल से इसको हम भूल गए हैं। तो चैतन्य महाप्रभु स्वयं आकर के इस कलिकाल के प्रथम संध्या, जिसको कि धन्य कली कहा गया है, उसमें आकर के उन्होंने ये भक्ति की जो परिपूर्ण भंडार है, जो कि ब्रह्मा जी के लिए भी दुर्लभ था, उसको उन्होंने विशेष रूप से प्रवाहित कर दिया। ब्रह्मार दुर्लभ प्रेम सबाकारे जाचे, अधम पतित पामर किछु नहीं बाछे। जो ब्रह्मा जी के लिए जो प्रेम दुर्लभ था, वो कितने भी पतित हो, कितने भी पामर हो, कितने भी दुष्ट हो, उनको प्रदान कर दी। सबाकारे जाचे, सबको जाचे, यानी कि जबरदस्ती प्रदान कर दिए इस कलिकाल के पामर जीवों को। अधम पतित पामर किछु नहीं बाछे, कितना भी अधम हो, कितना भी पतित हो, कितना भी पामर हो, वो बाछे, यानी कि वो विचार नहीं किए। तो ऐसे करुणामय चैतन्य महाप्रभु को छोड़ करके किसका और भजन किया जाए? निश्चित रूप से जो स्वयं राधारानी का भाव को, राधारानी के अंगकांति को लेकर के स्वयं कृष्ण ही प्रकट हुए कलिकाल के प्रथम संध्या में चैतन्य महाप्रभु के रूप में। तो इसलिए जो उन चैतन्य महाप्रभु के भक्त हैं, परम करुणा पहु दुई जन निताय गौरचंद्र, परम करुणा के अवतार जो नित्यानंद प्रभु हैं, गौरचंद्र हैं, उनके जो कृपा प्राप्त हुए हैं, वही भगवत यह संबंध को विशेष रूप से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि हमने विचार कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, वात्सल्य भाव, माधुर्य भाव, सख्य भाव, दास्य भाव। तो यह अर्थात हम भगवान के सहित पिता या माता के द्वारा युक्त होंगे, भगवान के सखी या पत्नी के द्वारा युक्त होंगे, भगवान के सखा के द्वारा युक्त होंगे, या भगवान के दास के रूप में भगवान के सहित हमारा नित्य संबंध स्थापित होगा। तो यह जो रहस्य था, अनादिकाल से बंद था, उसकी पिटारी को चैतन्य महाप्रभु ने अत्यंत कृपा करके खोल दिया, जगतवासियों के लिए सुलभ कर दिया। और इस यह किस सूत्र से उस प्रकट किए? ना हरिनाम के सूत्र से प्रकट किए। गोलोक प्रेम धन हरिनाम संकीर्तन, जो गोलोक वृंदावन का प्रेम धन है, राधा तंत्र नामक शास्त्र में वर्णना है। गोलोक वृंदावन में भी प्रेम में जब गोपियां कीर्तन करते हैं, राधारानी कीर्तन करते हैं, तो यह हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन करते हैं। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जो यह गोलोक वृंदावन का प्रेम धन है, उस प्रेम धन को चैतन्य महाप्रभु कृपा करके जगतवासियों को दे दिया।
नामहट्ट खोल करके नित्यानंद प्रभु ने उसको और भी सुलभ कर दिया। नाम का हाट बिठा दिए, हट यानी कि नाम के हाट बिठा दिए और जगतवासियों को दे दिए। और उसी सूत्र को परंपरा के क्रम में, गुरु परंपरा के क्रम में श्रील प्रभुपाद तथा उनके शिष्य प्रशिष्य लोग आज भी यह चैतन्य महाप्रभु के अनुयायी अब भी उन चैतन्य महाप्रभु की वाणी को जो जगत में प्रसिद्ध कर रहे हैं और जिसके द्वारा अनेक बद्ध जीव जो अपने मानव जीवन का परम उद्देश्य को प्राप्त करके भगवान के नित्य संबंध प्राप्त कर रहे हैं, भगवान का नित्य सानिध्य प्राप्त करने के लोभ उत्पन्न कर रहे हैं और यह भगवान के नाम, रूप, गुण, लीला, चरित्र के द्वारा अपने जीवन को अत्यंत पावनमय करके, अत्यंत कल्याणमय करके भगवत धाम जाने का प्रयासरत हो रहे हैं। निश्चित रूप से श्रीमन चैतन्य महाप्रभु की कृपा से तथा उनके पदांक अनुसरण करने वाले आचार्य श्रील प्रभुपाद तथा उनके शिष्य प्रशिष्यों की अतः प्रयास से यह चैतन्य महाप्रभु का वाणी अभी जगत में पूर्ण रूप से व्याप्त हो रहा है और भी व्याप्त कराना है और इस चैतन्य महाप्रभु की जो कृपा का भंडार है सबको प्रदान करना है। तो इन चैतन्य महाप्रभु जो अत्यंत कृपालु हैं, अत्यंत दयालु हैं, अत्यंत औदार्यमय, अत्यंत माधुर्यमय जो लीला जो कृष्ण किए, उसी कृष्ण लीला को द्वारा, कृष्ण नाम के द्वारा, कृष्ण कथा के द्वारा, विशेष करके कलिकाल में हरि नाम के द्वारा ही यह चैतन्य महाप्रभु की कृपा तथा हमारा जो नित्य संबंध, कोई भी चार भाव यानी कि वात्सल्य, माधुर्य, सख्य, दास्य, इस संबंध को प्राप्त कराने के लिए चैतन्य महाप्रभु की अनुयायी बनना ही पड़ेगा तथा उनके बताए हुए मार्ग का अनुसरण करके ही हम भगवत सानिध्य को प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए अवतार सार गोरा अवतार, समस्त अवतारों के सार गोरा अवतार यानी कि चैतन्य अवतार है। तो इस चैतन्य अवतार के यानी कि चैतन्य महाप्रभु के जो शरणापन्न होते हैं वो ही इस ब्रह्मा के लिए भी जो दुर्लभ प्रेम यानी कि कृष्ण प्रेम, प्रेम धन को प्राप्त करके अपने मानव जीवन को सफल करके अंतिम में भगवत धाम की यात्रा करते हैं। हरे कृष्ण।